हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और पढ़ाई में कंप्लीटली व्यस्त होंगे। मैं रत्नाकर सिंह आप सभी का स्वागत करता हूं एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel R.N Education Foundation में, जहां पे आपको आज मैं पढ़ाने वाला हूं क्या astigmatism. Astigmatism क्या है सर? ये तो नाम सुना सुना लग रहा है। जी हाँ, आपने बिल्कुल नाम सुना है। ये है एक डिफेक्ट ऑफ vision, मतलब आपके देखने में जो थोड़े बहुत डिफेक्ट्स आते हैं, जब आप बुढ़े हो जाएंगे तो आपको ये जो डिफेक्ट्स है वो पक्का होगा। ये 100% गारंटी है मेरी, क्योंकि हर एक बुढ़े इंसान को ये होता है। बहुत क्रिटिकली केस में कुछ कुछ लोग बच जाते हैं, नहीं तो हर एक लोग को होता है। तो इसके बारे में आप जानते रहिए, आप घबराइएगा मत जब आप बुढ़े होइएगा, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए अपना astigmatism और पढ़ते हैं कि एक्चुअल में होता क्या है और वजह जानते हैं कि ये होता क्यों है, ठीक है। आपके सामने astigmatism का थोड़ा बहुत इंफॉर्मेशन लिखा गया है, बाकी मैं इसको एक्सप्लेन करूंगा आपके सामने। देखो, सबसे पहले पढ़ते हैं। Astigmatism is an eye condition with a blurred vision as its main symptoms. इसका मेन सिम्टम क्या है? आपको चीजें ब्लर्ड दिखाई देंगी, मतलब साफ-साफ नहीं दिखाई देंगी। आपकी दादी अम्मा बोलती होंगी, बच्चा हमें सामने दिख नहीं रहा है, सही रूप से, मतलब स्पष्ट क्लियरली नहीं दिख रहा, ये बोलती होंगी, है ना। तो वो एक्चुअल में उनको क्या हुआ है? उनको हुआ है astigmatism. इसमें क्या होता है, इसमें जो आपका cornea है ना, cornea, cornea मतलब सबसे बाहर वाला पार्ट, मैंने दिखाया था ना आई में cornea, जो सबसे बाहर वाला पार्ट होता है आई का, वो धुंधला हो जाता है, मतलब ब्लर्ड हो जाता है। जो साफ-साफ जो ट्रांसपेरेंट होता है वो उसके पास ब्लर्ड हो जाता है। तो ब्लर्ड मतलब क्या, कंप्लीटली लाइट रे आने के बाद उसमें ट्रांसपेरेंट नहीं होती, थोड़ा रिफ्लेक्ट होने लगती है। अरे भाई, कोई चीज ट्रांसपेरेंट होता है तभी तो उसमें लाइट घुसेगी। अब ट्रांसपेरेंट नहीं है तो लाइट वापस चली जाएगी कुछ, अब थोड़ा बहुत ट्रांसपेरेंट है तो थोड़ा बहुत जाएगी। तो जो लाइट, जो ऑब्जेक्ट से चलने वाला लाइट रे है ना, वो कंप्लीटली आपके retina पे नहीं पहुंच पाती, उसका इमेज जो होता है वो retina पे कंप्लीटली नहीं बन पाता। क्यों नहीं बन पाता? क्योंकि आपका जो cornea है वो ब्लर्ड हो गया है, थोड़ा सफेद सफेद टाइप का। आप देखोगे कि जिसकी आंखें खराब हुई हैं वो कंप्लीटली आपका चमकदार नहीं होगी, थोड़ा सफेद टाइप की हो सकती है, ठीक है। तो वही होता है कि ये जो क्या होता है, सरफेस ऑफ द आई, मतलब cornea of a person with the astigmatism is not curved properly. ये भी हम बोल सकते हैं कि वो कर्व्ड नहीं हो पाता, मतलब वो फैल जाता है, क्योंकि cornea जो होता है वो इस टाइप का होता है, है ना। ध्यान से देखना भी, सब आपको क्लियर हो जाएगा। जो cornea होता है वो सबसे पहले आंख के बाहर इसी टाइप से होता है। जो कर्व होता है वो प्रॉपरली ना होके थोड़ा सीधा हो जाता है। क्या हो जाता है? थोड़ा सीधा, मतलब ये फैल गया। अब जब ये फैल जाएगा तो ये जो लाइट रे जा रही थी कन्वर्जिंग होके ये कंप्लीटली आपके retina पे डायरेक्ट नहीं पहुंचेगी, थोड़ी थोड़ी बहुत पहुंचेगी। ऐसे जो लाइट रे कन्वर्ज यहाँ पे सारी हो जाती है तो कुछ लाइट रे कन्वर्ज होगी यहाँ पे थोड़ी बहुत, ठीक है। तो वही चीज है, cornea में थोड़ा बहुत क्या जाता है, डिफ्लेक्शन आता है, थोड़ा बहुत हम बोल सकते हैं cornea में थोड़ा बहुत डिफेक्ट आ जाता है, ठीक है। तो cornea कर्व्ड का प्रॉपरली नहीं हो पाता, the curve is irregular, जो कर्व्ड है cornea का इरेगुलर, मतलब ऐसे कहीं कहीं पे ऐसे हो जाएगा, कहीं पे ऐसे, कहीं पे ऐसे हो जाएगा, इरेगुलर मतलब कर्व जो है वो मेन शेप का नहीं, ऐसे कर्व होना चाहिए, थोड़ा बहुत ऐसे कहीं पे पचका है, कहीं फूला है, कहीं पचक गया है, कहीं फूला है, कहीं पे प्रेस हुआ है, कहीं पे, कहीं पे दब गया है, कहीं पे उठा हुआ है, ऐसे ऐसे करके, ठीक है। तो वही वाला काम है यहाँ पे। तो यहाँ पे स्टीपर हो सकता है, sometimes one area is steeper than the should be. देखो ये स्टीपर हो गया है ना, मतलब एक टाइप के ब्रेकर बन जाते हैं उसमें, जो सड़क पे ब्रेकर बनते हैं उस टाइप के बन जाते हैं। White light rays enter the eye, they do not focus correctly. जब व्हाइट लाइट रे इसके अंदर इंटर करती है तो वो करेक्टली फोकस नहीं हो पाती ऑन the retina, retina पे resulting in a blurred image, जो कि जिसकी वजह से अपने आप को ब्लर्ड इमेज दिखता है। Astigmatism may also be caused by the irregular shape lens. ये हाँ, इसका astigmatism का एक और कॉज है आपके lens का इरेगुलर शेप होना, मतलब आपका lens कनकेव कन्वेक्स lens होता है जो आई में लगा होता है, वो भी इरेगुलर शेप का हो जाता है, मतलब वो कन्वेक्स नहीं रह जाता ना तो कनकेव रह जाता है, वो भी इरेगुलर शेप का हो जाता है। Which is located behind the cornea, जो कि cornea के पीछे आपका होता है, ये आपको पता है। Cornea के पीछे एक्चुअल में नहीं होता, ये होता है देखो cornea, फिर यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे पुतली होती है, मतलब इसको आयरिस बोलते हैं, फिर प्यूपिल होती है, फिर यहाँ पे lens लगा होता है। बिहाइंड the हो गया, बिहाइंड the cornea बोल दिए तो फिर भी वो भी सही है, है ना। Astigmatism is a type of refractive error, मतलब refractive error जो मैंने बताया कि रिफ्रैक्शन सही नहीं हो पाता। Refractive error means that a shape of the eye does not bend light properly, मतलब ये जो लाइट रे पहले ऐसे डायरेक्टली बेंड हो जाती थी इसमें जाने के बाद, अब वो डायरेक्टली बेंड नहीं हो पाती, थोड़ी बहुत बेंड होती है, थोड़ी बहुत नहीं होती, थोड़ी बहुत वापस भी चली जाती है, है ना। Light has to be bent, refracted by the lens and the cornea correctly before the reaches the retina in order to see things clearly. कब आप, कब किस किस ऑर्डर में आपको चीजें क्लियरली दिखेंगी? जब after refraction from cornea and lens light जो इंटरसेप्ट करी वो कहां पे करी, cornea पे करी। Cornea पे जब दोनों लाइट जब इन दोनों से रिफ्लेक्शन के बाद कहां पे करेक्ट करने लगी, cornea पे, retina पे इंटरसेप्ट करने लगी, तो वहां पे जो इमेज बनेगा वो क्लियरली बनेगा। लेकिन The two most common type of the by the lens and cornea correctly before each reach the retina in order to the thing clearly. कब? लेकिन लेकिन astigmatism के क्लियर में क्या होता है, astigmatism के केस में क्या होता है, आपका जो ये जब इरेगुलर शेप का हो जाता है, ये भी इरेगुलर शेप का हो जाता है, तो कुछ लाइटें तो पहुंचेगी यहाँ पे, लेकिन कुछ लाइटें कभी पहले कट कर देंगी, कुछ लाइटें कभी बाद में कट कर देंगी। तो मैंने क्या बोला कि इन astigmatism जो लाइट रेज होती हैं, इन astigmatism जो लाइट रेज होती हैं वो क्या होती हैं, वो जब ये इरेगुलर शेप की हो जाती है, ये जो cornea और आई lens है, तो कुछ लाइटें तो कंप्लीटली पहुंच जाएंगी, लेकिन कुछ लाइटें पहले कट कर देंगी, कुछ लाइटें कम इधर कंप्लीट कट कर देंगी। तो जितना ज्यादा लाइट आपके retina पे पहुंचेगा उतना ज्यादा अच्छा ऑब्जेक्ट का इमेज दिखाई देगा, मतलब उतना ज्यादा डार्क इमेज ज्यादा दिखाई देगा, मतलब उतना ज्यादा ब्राइट, ब्राइट मतलब डार्क नहीं ब्राइट बोल सकते हैं, चमकदार, उतना अच्छा कलर दिखाई देगा, उतना अच्छा ऑब्जेक्ट की लेंथ दिखाई देगी, उतना अच्छा ऑब्जेक्ट सब कुछ दिखाई दिखाई देगा। लेकिन जैसे ही कुछ लाइटें पड़ेगी, यहाँ पे कुछ लाइटें पहले कट गई, कुछ लाइटें बाद में कट गई, तो वहां पे क्या होगा, वहां पर जितना कम लाइट आपके retina पे जाएगा उतना कम अच्छा ब्लर, मतलब ब्लर इमेज आपको दिखाई देगा, ठीक है। वही केस है कि astigmatism में आपके cornea और आई lens का शेप क्या हो जाता है, इरेगुलर हो जाता है, और कुछ केसेस में क्या हो जाती है, cornea के ऊपर क्या हो जाती है, ब्लड शेप आ जाती है, तो लाइट रे कंप्लीट अच्छी तरीके से अंदर नहीं जा पाता। तो गांव वालों में क्या होता है, इस टाइम एक गवर्नमेंट भी चला रही है, राजीव गांधी करके एक योजना चलाती है, वो क्या कहती है, आंखों के सामने का lens साफ करती है, cornea, तो वो वो उसको दूर करने का काम कर रही है, तो वो भी एक सेवा ही है, है ना, सेवा करना चाहिए सब, गवर्नमेंट भी सेवा करनी, आप लोग भी क्या करा करिए। अगर दादी बूढ़े, अगर आपके घर में थोड़ी बूढ़ी दादी हैं, बूढ़े दादा हैं, तो उनको अगर नहीं दिखाई दे रहा है तो उनको बस मत, वो मत करिए करे इनको दिखाई नहीं देता, वो आपके साथ भी होगा, वो नेचुरल है, है ना। Astigmatism, प्रेसबायोपिया, ये सब आपको भी होंगे आगे चल के, तो जैसा आप इधर किए रहेंगे उधर उधर आपके साथ वैसा ही होगा, है ना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, चल स्टार्ट करते हैं इसको, इसके डायग्राम को समझना, उसके उसके थ्रू अपना नॉलेज थोड़ा क्या हो जाएगा, इनहेंस हो जाएगा, है ना। तो अब नॉर्मल आई में क्या होता था, नॉर्मल आई में अपना cornea ऐसे था, आई lens ऐसे थे, जाके यहाँ पे इमेज बन रहा था, ठीक। यहाँ पे क्या हुआ, अब अब जब इसका इरेगुलर शेप हो गया तो देखो थोड़ी थोड़ी लाइट यहाँ पे जाके retina बन रही है और थोड़ी थोड़ी ऊपर जा रही है, थोड़ी नीचे जा रही है, थोड़ी बहुत कट ही नहीं रही है। तो यहाँ पे जो इमेज बनेगा वो ब्लर बनेगा और यहाँ पे जो इमेज बनेगा वो एग्जैक्ट बनेगा retina पे, ठीक है। तो इतना समझ में आ गया कि नहीं आ गया? पक्का? अरे हाँ या बोल दो भैया, बोल दो, नहीं बोलना। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा कि astigmatism क्या होता है। Astigmatism एक्चुअल में दो टाइप से होता है। सबसे पहला टाइप क्या होता है, कॉर्नल astigmatism जिसको बोलते हैं। इसको इसमें क्या होता है, the cornea has irregular shape. इसमें जो cornea होता है वो इरेगुलर शेप का हो जाता है, मतलब ये कभी ये जैसे होता नहीं, ये इसकी जगह cornea का ऐसे कर होना चाहिए था तो cornea ऐसे हो गई, ये इरेगुलर शेप हो गया। और दूसरा Lenticular astigmatism या फिर लेंसिकुलर astigmatism बोल सकते हैं इसको। The lens has been irregular shape. इस, इस वाले astigmatism में जो होता है वो lens का इरेगुलर शेप हो जाता है और कॉर्नल astigmatism में क्या होता है, आपका cornea जो इरेगुलर शेप का हो जाता है। तो दो टाइप का, एक होता है, एक क्या होता है, एक होता है कॉर्नल astigmatism, एक होता है lenticular astigmatism. कॉर्नल में क्या होता है, कॉर्नल में आपका cornea इरेगुलर शेप का हो जाता है और लेंटिकुलर में क्या हो जाता है, लेंटिकुलर में आपका जो lens होता है वो इरेगुलर शेप का हो जाता है। बाकी astigmatism आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। तो ठीक है, नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं रिफ्रैक्शन थ्रू द प्रिज्म, और प्रिज्म को हम अच्छी तरीके से जानेंगे और आपके एग्जाम के लिए बेहद ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपका क्या, रिफ्लेक्शन थ्रू द प्रिज्म। तो चलिए आज के लिए इतना रखते हैं। वीडियोस कैसे लगी कमेंट सेक्शन में जरूर बताया करिए। अगर वीडियो समझ में आई है, लेक्चर समझ में आए हैं, कॉन्सेप्ट अगर अच्छे लगे हैं तो वीडियो को भाई लाइक कर दिया करो और दोस्तों के साथ अपने चैनल को चैनल को सब्सक्राइब करो और दोस्तों के साथ शेयर भी करो, ठीक है। और हाँ, जो भी सजेशन हो वीडियो में जरूर कमेंट करा करिए, सर ये आप और इसमें कर सकते थे, इंप्रूव कर सकते थे, अगर हमसे बड़े भाई लोग अगर इसको देख रहे हैं तो। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, शुभरात्रि, बाय बाय।